Hello, good morning class ninth. हम लोग पढ़ रहे थे बच्चों समास। समास में हमने अव्ययी भाव समास पढ़ लिया था, तत्पुरुष समास पढ़ लिया था। तत्पुरुष समास का हमने पहला भेद पढ़ा था कर्म तत्पुरुष, यहाँ तक हमें ख़त्म हुआ था। आज हम करेंगे कर्ण तत्पुरुष। कर्ण तत्पुरुष ये है तत्पुरुष समास के भेद, ठीक है। कर्ण तत्पुरुष में देखिए बच्चों, कर्ण तत्पुरुष परिभाषा एक ही है, इसमें से भी हमने कुछ शब्द लेने हैं और उनका समास आपको बताना है और उसका विग्रह बताना है, ठीक है ना। जैसे है रेखांकित, रेखा से अंकित, लाइनों से बना हुआ। तुलसी कृत, तुलसी द्वारा कृत, महान कवि तुलसीदास उनके द्वारा लिखा हुआ। हस्त लिखित, हाथ से लिखित, जो हाथ से लिखा गया हो। नेत्रहीन, नेत्रों से हीन, जिसकी आँखें ना हो। मुंह मांगा, मुंह से मांगा, अपने मुंह से किसी चीज़ को मांग लेना। हृदयहीन, हृदय से हीन, जिसका दिल ना हो, मतलब जिसके दिल में भावनाएं नहीं होते उसे बोलते ना इसके पास तो दिल ही नहीं है, इस तरीके, ठीक है। संप्रदान तत्पुरुष। अब संप्रदान तत्पुरुष में देखिए बच्चों, हवन सामग्री, हवन के लिए सामग्री, मतलब जो पूजा की जाती है उसके लिए लाना सामान को। देशभक्ति, देश के लिए भक्ति, अपने देश के लिए इज्जत करना, उसकी हर अच्छी बुरी चीज़ में खड़े होना, अपने देश के हक में खड़ा होना। हथकड़ी, हाथों के लिए कड़ी, हाथ में जो लॉक करके पहनाया जाता है ना, हथकड़ी जो पुलिस वाले इस्तेमाल करते हैं वो। रसोई घर, रसोई के लिए घर, खाना बनाने के लिए एक कमरा। रसोई खाना बनाना होता है, उसके लिए घर, उसके लिए एक कमरा, जिसे हम लोग किचन कहते हैं। राह खर्च, राह के लिए खर्च, रास्ते का खर्चा। राम पुत्र, राम का पुत्र। ठीक, अब है इसमें अपादान तत्पुरुष। अपादान तत्पुरुष में देखिए बच्चों, जन्म रोगी, जन्म से रोगी, जो जन्म से बीमार हो। पथभ्रष्ट, पथभ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट, जो अपना रास्ता भटक जाए।
धर्म भ्रष्ट धर्म भ्रष्ट जो अपने मज़हब को भूल जाए। धनहीन, धन से हीन जिसके पास रुपया पैसा ना हो। उसके बाद संबंध तत्पुरुष। संबंध तत्पुरुष में देखिए बच्चों, माखन चोर, माखन का चोर, माखन मतलब मक्खन का चोरी करके खाने वाला। राष्ट्रपति, राष्ट्र का पति। जन्मभूमि, जन्म की भूमि। जन्मभूमि हम किसे कहते हैं? जहाँ हम पैदा होते हैं। फिर है अधिकरण तत्पुरुष। अधिकरण तत्पुरुष के भी कुछ उदाहरण हम लेते हुए चलेंगे बच्चों। अनपढ़, जो पढ़ा ना हो। अपठित, जो पठित ना हो। अनहोनी, जो ना होनी हो। अपरिचित, न परिचित मतलब जिसको हम जानते ना हो। परिचित वो व्यक्ति के लिए इस्तेमाल शब्द होता है जिसे हम जानते हैं, ये हमारा परिचित है। अपरिचित जिसको हम जानते नहीं हैं। कर्मधारय, कर्मधारय तत्पुरुष में क्या है देखिए बच्चों। चंद्रमुख, चंद्र जैसा मुख, चाँद के समान मुख का होना, मुँह का होना। घनश्याम, घन जैसा श्याम, बादलों जैसा श्याम। परमात्मा, पर आत्मा। नील कमल, नील जैसा, जैसे कमल। चरण कमल, कमल जैसे चरण, मतलब कमल के फूल के जैसे चरण। नीलकंठ, नील जैसा कंठ, जिसका कंठ, कंठ मतलब गला नीला हो। महादेव, महान देव, जो बहुत महान व्यक्ति आदमी हो। महात्मा, महान आत्मा। ठीक है, आज आप लोग का यहीं तक होमवर्क रहेगा बच्चों। द्विगु समास हम लोग आपको कल देंगे, ठीक है। तो यही आप लोग कॉपी पे करेंगे। तब तक बच्चों घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपने टी वन एग्ज़ाम की तैयारी करते रहिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।